नमस्कार, मैं Neel Kamal स्वागत करती हूँ आप सबों का अपने चैनल के हिंदी मंच में।
आज मैं जो कविता लेके आपके समक्ष प्रस्तुत हुई हूँ वो हमारी सभ्यता और संस्कृति से जुड़ी हुई है। वो कैसे? भारत सरकार ने जिस कैलेंडर को स्वीकार किया हुआ है वो है शक संवत। पर हमारे सारे त्योहार वगैरह जो होते हैं वो विक्रम संवत के अनुसार होते हैं और हम ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार अपना ये नया साल मनाते हैं और उस हिसाब से आज साल का अंतिम दिन है और कल साल का प्रारंभ है। पर क्या सचमुच ये नववर्ष है हमारे लिए भी? हमारी सभ्यता में भी क्या इसे ही नववर्ष कहते हैं? तो इसके ऊपर एक बहुत ही खूबसूरत कविता
अंकुर आनंद ने कही है।
आज मैं वही आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ।
तो प्रस्तुत है कविता। कविता का शीर्षक है ये नववर्ष हमें स्वीकार नहीं। ये नववर्ष हमें स्वीकार नहीं है अपना ये त्यौहार नहीं। ये नववर्ष हमें स्वीकार नहीं है अपना ये त्यौहार नहीं, है अपनी ये तो रीत नहीं, है अपना ये व्यवहार नहीं। धरा ठिठुरती है सर्दी से, आकाश में कोहरा गहरा है। हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ दिसंबर में कितनी कड़ाके की ठंड पड़ती है। धरा ठिठुरती है सर्दी से, आकाश में कोहरा गहरा है, बाग बाजारों की सरहद पे सर्द हवा का पहरा है। धरा ठिठुरती है सर्दी से, आकाश में कोहरा गहरा है, बाग बाजारों की सरहद पे सर्द हवा का पहरा है। सूना है प्रकृति का आँगन, सूना है प्रकृति का आँगन, कुछ रंग नहीं उमंग नहीं। सूना है प्रकृति का आँगन, कुछ रंग नहीं उमंग नहीं, हर कोई है दुबका सा, नव वर्ष का ये कोई ढंग नहीं। चंद मास अभी इंतजार करो, मतलब हमें थोड़ा सा इंतज़ार और करना चाहिए क्योंकि हमारा नववर्ष कब शुरू होता है ये मैं आपको बताऊंगी कि चंद मास अभी इंतज़ार करो, चंद मास अभी इंतज़ार करो, निज मन में तनिक विचार करो। चंद मास अभी इंतज़ार करो, निज मन में तनिक विचार करो, नए साल में कुछ हो तो सही, नए साल में कुछ हो तो सही, क्यों नकल में सारी अकल बही। उल्लास मंद है जन जन का, उल्लास मंद है जन जन का, आई है अभी बहार नहीं, ये नववर्ष हमें स्वीकार नहीं, है अपना ये त्यौहार नहीं। ये धुंध कुहासा छटने दो, ये धुंध कुहासा छटने दो, रातों का राज्य सिमटने दो, ये धुंध कुहासा छटने दो, रातों का राज्य सिमटने दो, प्रकृति का रंग निखरने दो, फागुन का रंग बिखरने दो। प्रकृति दुल्हन का रूप धर जब स्नेह सुधा बरसाएगी। प्रकृति कब दुल्हन का रूप धरेगी? जब प्रकृति हरी भरी रहेगी तभी तो दुल्हन का रूप धरेगी। तो प्रकृति दुल्हन का रूप धर जब स्नेह सुधा बरसाएगी, शस्य श्यामला धरती माता घर घर खुशहाली लाएगी। प्रकृति दुल्हन का रूप धर जब स्नेह सुधा बरसाएगी, शस्य श्यामला धरती माता घर घर खुशहाली लाएगी। तब चैत्र शुक्ल की प्रथम तिथि, तब चैत्र शुक्ल की प्रथम तिथि नववर्ष मनाया जाएगा। आर्यावर्त की पुण्य भूमि पर जयगान सुनाया जाएगा। युक्ति प्रमाण से स्वयं सिद्ध नववर्ष हमारा हो प्रसिद्ध। युक्ति प्रमाण से स्वयं सिद्ध नववर्ष हमारा हो प्रसिद्ध। आर्यों की कीर्ति सदा सदा, आर्यों की कीर्ति सदा सदा, नववर्ष चैत्र शुक्ल प्रतिपदा। अनमोल विरासत के धनिकों को, अनमोल विरासत के धनिकों को चाहिए कोई उधार नहीं, ये नववर्ष हमें स्वीकार नहीं, है अपना ये त्यौहार नहीं। अनमोल विरासत के धनिकों को चाहिए कोई उधार नहीं, ये नववर्ष हमें स्वीकार नहीं, है अपना ये त्यौहार नहीं, है अपनी ये तो रीत नहीं, है अपना ये व्यवहार नहीं। तो काफ़ी पहले लिखी गई थी ये कविता, रामधारी सिंह दिनकर जी ने काफ़ी पहले लिखी थी ये कविता, पर आज के संदर्भ में भी ये पूर्णतः सटीक है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ऐसा नहीं है कि आप नए साल को मत मनाइए, ज़रूर मनाइए, पर अपनी चीज़ों को तो मत भूलिए, ये शर्त तो ज़रूर है। हुआ क्या है कि इतने सालों में, इतने सालों में हम दूसरे की सभ्यता संस्कृति के पीछे अंधाधुंध दौड़ने लग गए हैं और उनकी हर चीज़ हम सेलिब्रेट करने लग गए हैं। उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, आप ज़रूर सेलिब्रेट कीजिए, ठीक है, खुशियाँ मनाइए, किसी भी मौके पे खुश होना जायज़ है, लेकिन अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति, अपनी विरासत को मत भूलिए। और उससे भी अहम बात यह है कि अपनी सभ्यता संस्कृति को दूसरे की सभ्यता संस्कृति से कमतर मत आंकिए। बस यही संदेश है मेरा। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी कि हमारे यहाँ अभी भी जो सरकारी स्वीकृत कैलेंडर है वो शक संवत के अनुसार चलता है, जब जबकि हमारे बाकी जो कार्य होते हैं, धार्मिक कार्य वगैरह जो होते हैं, वो विक्रम संवत के अनुसार होते हैं। तो शक संवत क्यों स्वीकार किया गया, चलिए इसके बारे में भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं सारे कैलेंडर्स के बारे में बताऊंगी। पर शक भी तो बाहरी लोग ही थे जो भारत में आए थे।
वो भी एक ट्राइबल ग्रुप ही थे और बल्कि शकों को तो विक्रमादित्य ने हराया भी था और विक्रम संवत चलाया था। और आज भी नेपाल में और बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पे विक्रम संवत चलते हैं। और मैं अपने इस प्लेटफॉर्म से सरकार से ये अपील भी करना चाहूँगी कि जो हमारा राष्ट्रीय कैलेंडर हो वो विक्रम संवत हो, ना कि शक संवत हो। और इसी के साथ मैं ये चाहती हूँ कि ये जन जागृति सभी में आए कि हमारा जो नया साल है वो चैत मास में प्रारंभ होता है। तो तब तक हम इंतज़ार करेंगे और जब चैत मास आएगा तब हम एक दूसरे को नए साल की बधाई देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों का मुझे सुनने के लिए।